महाभारत का एक अनोखा किस्सा है, जिसका वर्णन भविष्य पुराण में किया गया है। महाभारत के युद्ध के दौरान पांचों पांडव किसी कारण से क्रोधित होकर भगवान शिव से युद्ध करने पहुंचे थे। तब भगवान शिव ने क्रोधित होकर पांडवों को उनके अपराध के लिए कलयुग में जन्म लेने का श्राप दिया था। आइए इस कथा के बारे में जानते हैं। भविष्य पुराण के अनुसार महाभारत के युद्ध के दौरान आधी रात के समय गुरु द्रोणाचार्य के पुत्र अश्वत्थामा, कृतवर्मा और कृपाचार्य ये तीनों पांडवों के शिविर के पास गए और उन्होंने मन ही मन भगवान शिव की आराधना करनी आरंभ कर दी। इन तीनों की आराधना से भगवान शिव प्रसन्न हुए और उन्होंने इन तीनों को पांडवों के शिविर के अंदर प्रवेश करने की आज्ञा दे दी। इसके बाद अश्वत्थामा ने पांडवों के शिविर में प्रवेश किया और भगवान शिव से वरदान में प्राप्त तलवार से पांडवों के सभी पुत्रों का सोते हुए ही वध कर दिया और पांडवों के शिविर से चुपचाप चले गए। जब पांडवों को इस बारे में पता चला कि किसी ने उनके पुत्रों की सोते हुए ही हत्या कर दी, तब वे अज्ञानवश भगवान शिव को ही अपराधी समझने लगे और भगवान शिव से ही युद्ध के लिए निकल पड़े। जब पांडवों और भगवान शिव का आमना सामना हुआ तो पांडव युद्ध करने के लिए उनके सामने पहुंचे और उन्होंने भगवान शिव पर वार करने की कोशिश की तो उनके सभी अस्त्र-शस्त्र भगवान शिव में विलीन हो गए। इससे भगवान शिव क्रोधित हुए और बोले कि तुम सभी श्री कृष्ण के भक्त हो, इसलिए इस अपराध का फल तुम्हें इस जन्म में न मिलकर कलयुग में मिलेगा। इस अपराध के फल तुम्हें कलयुग में फिर से जन्म लेकर भोगना होगा। भगवान शिव के श्राप के बाद सभी पांडव भगवान श्री कृष्ण के पास पहुंचे। तब भगवान श्री कृष्ण ने उन्हें बताया कि सभी पांडव कलयुग में कहां कहां और किसके घर जन्म लेंगे।